नमस्कार में रेनू प्रभा साक्षी में आप सभी का स्वागत करती हूँ ये हमारा विशेश प्रोग्राम है सजना है मुझे मैं आज आपको बताऊंगे कि कैसे आप अपने स्किन पर चाबल का आटा लगा के तमाम समस्याओं को चुटकी में हटा सकते हैं तो आईए जानते हैं इस वीडियो में कि क्या क्या चाबल का आटे के फाइदे हैं मैं आपको बता दू कि सूरज के किरने हमारी स्किन के लिए बहुत जादा हानिकारक होती हैं और ऐसे में अगर आप चाबल का आटा अपने फेस पर पैक बनाके लगाते हैं तो ये बहुत सी समस्याओं से हमें बचाता है और सूरज के जो हानिकारक किरने होती हैं उनसे भी हमारी रक्षा करता है ऐसा इसमें महजूद फ्लॉरिक एसिड एलेंटायन के कारण होता है जहां एक और चाबल का आटा सूरज की किरनों की शती पहुचाने से रोपता है वहीं दूसरी और ये संबन वा संसेट में भी फायदे मंद होता है इसके इस्तमाल के लिए थोड़ा सा चावल का आटा लेकर उसमें ठंड़ा दूद मिलाईए वह पेश्ट तैयार कर लीजिए अब इसे स्किन पर लगा लीजिए करीबन 15 मिनिट के लिए छोड़ दीजिए अंत में ठंडे पानी से अपना चेहरा वाश कर लीजिए अबसे छुटकारा पाना है तो भी आपके लिए चावल का आटे का पेश्ट बहुत जादा फाइदे मन्द है तो आइए जानते हैं कि आपको अगर डाक सलकर से छुटकारा मिलेगा तो उसके लिए आप पेश्ट कैसे बनाएं इसके इस्तमाल के लिए थोड़ा सा केला, कैस्टर आईल वा चावल का आटा मिलाकर एट थीक पेश्ट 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 कर लेएं अब इस पेश्ट को आई माक्स की तरह लगाएं कुछ देर बाद आखों को साफ कर लें अगर आप अपनी स्किन को ब्राइट वा लाइट करना चाहते हैं, इसके लिए भी चावल का आटा बेहत फाइदे मंद है दरसल चावल में महजूद अमीनो ऐसेट विटामिन्स स्किन को साफ करने के साथ साथ उसे गलो करने में भी मदद करते हैं इसके लिए बाउल में चावल का आटा लेकर उसमें दहीवा शहत मिला कर पैक बनाएं अब इसे अपने चहरे पर वा नेक एरिया पर भी लगाएं और सूखने दें अंत में साफ पाने से अपने चहरे को वाश कर लें चावल के आटे का एक गुण ये भी है कि वो चहरे से पिम्पल्स और रिंकल्स को भी टाटा बाइबाइ कहला देता है इसके अलावा आपको एक प्रकर्तिक सुन्दर्ता जो आपके चहरे वा स्किन की खुपसूर्ती है उसको भी प्रदान करता है जिनके चहरे पर रिंकल्स वा पिंपल्स होते हैं उनकी प्राकरतिक सुन्दर्ता कहीं छिप जाती है उस सुन्दर्ता को दोबारा निखारने के लिए इंजूरियों वा पिंपल्स से निजात पाना बेहदावशक होता है इसके लिए आप टेस्पून चावल के आटे में खीरे का रस और नीबू का रस डाल कर एक पैक त्यार करें इसके बाद इसे अपने चहरे पर लगा लें और सूखने दें अंत में अपना चहरा वाश कर लें इसका असर आपको एक सत्ता के अंदर ही देखने को मिल जाएगा तो ये थे कुछ चावल के आटे के फायदे चावल आपके घर में खाने में भी यूज होता है आपकी सुन्दरता को बढ़ाने के लिए भी ऐसे ही तमाम टिप्स के लिए आप हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं इसके अलावा आप हमें इंस्ट्राग्राम, टुईटर और फेस्बुक पर भी पॉलो कर सकते हैं इसके अलावा देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे हैं प्रभासाक्षी के साथ मैं रिनू फिलहाल आपसे विदा चाहती हूँ नमस्का